विराट कोली और सचिन तेंदुलकर की अक्सर एक दूसरे से तुलना की जाती है और भारत का सबसे महान बल्लेबास के दावे पर सवाल उठाय जाते हैं माना जाता है कि कोली जिस तरह की निरंतर्था के साथ बल्ले बाजी करते हैं उसे वो सचिन को पिछे छोड़ने की सिती में आ सकते हैं इन बातों से इतर अगर कोहली के मौजुदा समय के आकड़ों को लेकर उनकी तुलना सच्चिन से की जाये तो पता चलता है कि भारती कप्तान किर्कट के भगवान कही जाने वाले सच्चिन तेंदुलकर से आगे निकल चुके हैं शच्चिन ने 482 इन तरवाश्य पारियों के बाद अगर सच्चिन और कोहली की तुलना की जाये तो कोहली सच्चिन से आगे निकल चुके हैं सच्चिन ने 482 इन तरवाश्य पारियों में 21,321 रन बनाए इस दोरान उन्होंने 66 शतक बनाए थे और 59 के आउसद से रन बनाए कोहली इतनी ही पारियों में सच्चिन से 4 शतक ज़्यादा लगा चुके हैं 482 पारियों में कोली ने 55 के आउसद से 22,000 से ज़्यादा रन बनाए हैं कोली ने हलाकि नॉमबर 2019 के बाद से कोई शतक नहीं लगाया लेकिन इससे पहले उनका बल्ला शतक पश्यादा कोगल लगा था कोली ने 2017 और 2018 में 11-11 अंतराष्टिय शतक ज़्यादा ज़्यादा शतक ज़्यादा शतक ज़्यादा लेकिन इस मामने में वो सच्चिन को पीछे नहीं चोड़ पाए कोली ने 2017-18 में ये काम किया कोली ने अभी तक 70 अंतराष्टिय शतक लगाए हैं जिन में से 49 में भारत को जीत मिली है अगर प्रतिश्याद में देखा जाये तो कोली के 68.57 प्रतिश्याद शतक भारत के विजई शतक शाबित हुए सिर्फ 14 में भारत को हार मिली हैं कोली ने अंतराष्टिय शतक पर अपना आखरी शतक नौबर 2019 में बंगलादेश के खिलाफ इडन गार्डन्स में जमाए था उस मैच में कोली ने 136 रनों के पारी के लिए थी कोली ने बले बातों में गिने जाते हैं चोपने अधिक तर अर्धशक को शतकों में बाता है यानी कि उनका पचास को हंडर्ड में करने का ग। करने का जो कनवर्जन डरेड़ है वो बहुत अच्छा है… वो इस मामले चौथेस्तान पर हैं … इस मामले में स्टीव स्मित सबसे आगे हैं वो जब भी अर्थ शतक जमाते हैं उसमें से हर 2.58 बार उसे शतक में तब्दील करते हैं। आज ये मामला 2.6 दूसरे स्थान पर हैं। सचिंते दूर कर तीसरे नंबर पर वो कोली से दश्मला अंक आगे हैं। आउस्ट्रिले के डेविड वार्णर 2.65 पांच पांच वे नंबर पर हैं। बैराल इस पूरी खबर पर आपकी क्या हरा है कमन सेक्षन में हमें ज़रूर बताएं। और देश दूने के अन्यवड़ी खबर के लिए सब्स्राइब करें। टीवी नाइन भारत वर्ण। झाल झाल झाल